नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC LEARNING POINT by Singh sir. आज हम करेंगे Time and Work का लास्ट पार्ट है ये हमारा पार्ट नंबर सिक्स। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं और Time and Work को फिनिश करते हैं। कह रहा है ए किसी काम को सोलह दिनों में, बी अकेले उसी काम को बारह में, सी के साथ मिलकर वे कार्य को तीन दिनों में पूरा कर सकते हैं, सी अकेला कार्य को कितने दिनों में करेगा। अब इस टाइप के सवाल इतने कर चुके हो ना, आपको ओरली आना चाहिए। एलसीएम हो गया अड़तालीस, यहाँ पर करेंगे जो तीनों मिलकर कर रहे थे ना, इनकी टोटल इफिशियंसी कितनी आ जाएगी सोलह, अड़तालीस में तीन का भाग कर दिया, ए की इफिशियंसी तीन हो गई, बी की इफिशियंसी बारह चौक अड़तालीस हो गई, बस आंसर आ गया अड़तालीस बटे में चार तीन सात हो गया, यानी कि नौ सात सोलह होता है, तो नौ हो जाएगा, तीन तिरका नौ, ये सोलह हो गया, यानी कि तीन पंजे पंद्रह, पाँच से एक बटे में तीन आंसर। अगला सवाल, पी एक कार्य को प्रतिदिन छह घंटे कार्य करके दस दिनों में पूरा करता है, क्यू उसी कार्य को प्रतिदिन दस घंटे कार्य करके नौ दिनों में पूरा कर सकता है। यदि पी और क्यू दोनों मिलकर प्रतिदिन छह घंटे कार्य करें तो वे कार्य को कितने दिनों में समाप्त कर लेंगे। देखो दोनों जगह दस कॉमन आ रहा है, दस से दस कैंसिल, इधर हो गया तीन दूनी छः यानी कि दो पी, और इधर हो गया तीन त्रिका नौ यानी कि तीन क्यू हो गया, यानी कि पी की इफिशियंसी ये हो गई, क्यू की इफिशियंसी ये हो गई। टोटल वर्क निकालेंगे पहली कंडीशन में तो पी की इफिशियंसी कितनी है, दो है, पी की इफिशियंसी तीन है, और इनटू में छः घंटे कार्य करे दस दिनों में, ये टोटल वर्क आ गया। अब दोनों को करना है, पी और क्यू दोनों करेंगे भाई, दोनों की इफिशियंसी पाँच हो गई और छः दिन में बस खत्म हो गया, पाँच दूनी दस, तीन दूनी छः दिन में कर देंगे। अब आप ऐसे कर सकते हो, पी की इफिशियंसी पी छः घंटे कार्य करके दस दिनों में बराबर में क्यू इंटू में दस गुणे में नौ, यहाँ से आप निकालेंगे तो टू पी बराबर में थ्री क्यू लिखोगे, फिर पी अपॉन में क्यू, इन दोनों की इफिशियंसी तीन बटे में दो। पहली कंडीशन में यानी कि इस वाली लाइन से हम निकाल लेंगे टोटल वर्क, जो हमने क्या किया तीन गुणे में छः गुणे में दस किया था, दोनों की इफिशियंसी पाँच थी, पाँच गुणे में छः दिन काम कर रहे थे, छः घंटे हमने भाग कर दिया, ये हमारे डायरेक्ट दिन निकल कर आ जाएंगे। अगला सवाल, ए बी सी मिलकर सोलह दिनों में और उन तीनों ने दो दिनों तक काम किया, फिर ए ने छोड़ दिया, उसके बाद बी सी नौ दिनों तक, फिर बी चला गया, सी ने शेष कार्य को छह दिनों में पूरा किया। यदि सी अकेले पूरे कार्य को चौबीस दिनों में पूरा कर सकता है तो बी अकेला कितने दिनों में करेगा। देखो A plus B plus C ये सोलह दिनों में कर सकते हैं, सी चौबीस दिनों में कर सकता है, यानी कि अड़तालीस एलसीएम भाई सी का लास्ट में लिखा हुआ था, सोलह तीन अड़तालीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, ये एफिशिएंसी आ गई। अब सवाल देखो चल कैसे रहा है, पहले दो दिन तीनों ने काम किया, A plus B plus C ने कै दिन काम किया, दो दिन, फिर ए चला गया यानी कि बी प्लस सी बचा, इन्होंने नौ दिन काम किया, फिर सी ने छह दिन में कर लिया। यानी कि अगर हम यहाँ पर देखें सी ने काम कितने दिन किया, दो दिन यहाँ किया, नौ दिन यहाँ किया, छह दिन यहाँ पर किया, नौ दो ग्यारह, ग्यारह छह सत्रह दिन काम किया, यानी कि सत्रह गुणे में दो कर देंगे तो ये चौंतीस काम किया इसने, किसने, सी ने काम किया। या तो फिर ऐसे छोड़ो, हमें बी की इफिशियंसी निकालनी है ना, तब तो फिर यहाँ छोड़ दो।
अब यहाँ से एक चीज देखो सिंपल सी, भाई इसने छह दिन काम किया तो बारह काम कर दिया, तीनों ने दो दिन काम किया तो तीन दूनी छह काम कर दिया, यानी कि कुल मिलाकर इन दोनों को अठारह काम कर लिया। अड़तालीस में से काम बचा कितना है, जीरो तीन तीस काम बचा है। लेकिन यहाँ पर इस कंडीशन में जो बीच वाली कंडीशन है इसमें ये दोनों लोग काम कर रहे थे, नौ दिन अगर सी काम करेगा नौ दिन तो दो की इफिशियंसी से कितना काम कर देगा, अठारह, यानी कि बचा हुआ काम किसने किया, बी ने किया। ये अब बी का काम देखो, बी ने नौ दिन काम किया, बचा कितना भाई, तीस में से अठारह काम जो सी ने किया वो हमने घटा दिया। समझ गए ना बात को। अब यहाँ पर बचा कितना है, एक सेकंड रुकना, बी बराबर में दस से आठ गया तो दो हो गया, दो से एक गया तो एक बचा, बटे में बारह। अब ये आ गई क्या, बी की इफिशियंसी निकल कर आ गई। यहाँ वाला बी मत देखना, उसका तो तीनों की इफिशियंसी हमें पता थी, वो टोटल काम हटा दिया। जो यहाँ पर नौ दिन में जितना बी काम कर रहा था वो हमने देख लिया, तीस माइनस का अठारह, एक दिन में बी कितना करेगा, बारह बटे में नौ आ जाएगा। अब बी को अकेले पूरा काम करना था, पूरा काम था कितना भाई साहब, अड़तालीस हमने माना, बटे में बारह गुणे में नौ हो गया, तो बारह चौक अड़तालीस, नौ चौक छत्तीस, आंसर हो गया। अगला सवाल करें, चलो फिर। अब ये सवाल देखो आसान है, ए बी दोनों कर रहे फिर बी सी कर रहे, सी ए और तीनों को मिलाकर पूछ लिया। तो भैया तीस चालीस साठ की इफिशियंसी एक सौ बीस हो गई, गुणे में दो कर दो और बटे में करेंगे तो तीस से एक सौ बीस में भाग किया तो चार आ गया, इधर चालीस से भाग किया एक सौ बीस में तीन आ गया, छह दूनी बारह हो गया, चार तीन सात दो नौ हो गया, यानी कि इधर किया तीन चौकू बारह, इधर करेंगे तीन तरका नौ हो गया, यानी कि एक सौ बीस बटे में तीन हो गया, तीन चौकू बारह हो गया और जीरो हो जाएगा। देख रहे हो कैलकुलेशन, भाई मैं कहूँ आंसर ही नहीं आ रहा, अस्सी होगा तो ये कितना होता है, तीन दूनी छः, दो बच गया, तीन छः अठारह, छब्बीस से दो बटे में तीन, आंसर। अगला सवाल, अब ये सवाल देखो, कह रहा दो कर्मचारी एक्स वाई काम करने के लिए लगे हुए हैं, एक्स अकेले कार्य करते हुए पूरे कार्य में दोनों द्वारा एक साथ कार्य करने में बारह घंटे अधिक समय लेता है, वाई अकेले अगर करता है तो दोनों द्वारा सत्ताईस घंटे अधिक लगता है, तो वे एक साथ काम को पूरा करने में कितना समय लेंगे। ये बहुत फिक्स पैटर्न का सवाल है। ये दोनों मान लिया हमने मिलकर ए दिन में काम कर रहे हैं, तो एक्स काम कितने दिनों में करेगा, ए प्लस का बारह, और फिर वाई कितने दिनों में करेगा, ए प्लस का सत्ताईस। ऐसी कंडीशन कभी भी बन जाए और आपको मिल निकालना क्या है, दोनों मिलकर कितने दिनों में करेंगे, तो ए का मान निकालना और डायरेक्ट बारह गुणे में सत्ताईस। ये फिक्स पैटर्न का सवाल है, ठीक है। तो यहाँ से गुणा कर लें, क्या करें, ये इस तरीके से कर लो, सत्ताईस तिया इक्यासी, इसका नौ बाहर आ जाएगा, इसका दो बाहर आ गया, यानी कि आंसर क्या आ गया अट्ठारह। ये फिक्स पैटर्न का सवाल है, स्टार मार्क करके नोट कर लेना। अगला सवाल, अब देखो ए बी का काम कितने दिनों का था, चौबीस दिनों का, फिर उन्होंने इस पर अठारह दिनों तक कार्य किया, यानी कि बचा कितना दिन के काम था, छह दिन का काम बचा था। यही काम सी ने अकेले निपटा दिया दस दिनों में, यानी कि टोटल अगर एफिशिएंसी हमें निकालनी हो तो इनकी एलसीएम तीस हो गया, छह पंजे तीस और दस तिया तीस। भाई दोनों मिलकर कर रहे थे चौबीस दिन में, तो दोनों की एफिशिएंसी कितनी आई, पांच, तो ये चौबीस पंजे एक सौ बीस क्या हो गया, टोटल वर्क हो गया।
अब ए बी सी मिलकर करना चाहते भाई, तीन दोनों की इफिशियंसी कितनी है, आठ है, आठ से भाग कर दो, आठ दिया चौबीस, पाँच दिया पंद्रह, आंसर। अगला सवाल, अब ये सवाल देख लो, जैसा पिछला किया वैसे ही है। किरण पंद्रह दिनों में पांच दिन काम करता है, फिर चला जाता है, वेंकट से इस कार्य को तीस दिनों में। भाई पांच दिन किया और चला गया, यानी कि किरण का काम कितने दिन का बचा था, दस दिन का। यही काम वेंकट ने तीस दिन में निपटाया, यानी कि इफिशियंसी लिखेंगे दस तिया तीस, तीस एकम तीस। टोटल वर्क अगर लिखोगे तो भैया पंद्रह दिनों में किरण कर रहा था ना, और तीन की इफिशियंसी से। अब वेंकट को अकेले करना, एफिशिएंसी क्या है वेंकट की, एक है, यानी कि पैंतालीस आंसर। अब इस टाइप का सवाल आगे नहीं होगा, देखो दो कर चुके, एक टफ वाला भी कर सकते, कर चुके, एक थोड़ा आसान भी कर चुके, और पिछले भी शिफ्ट में, पिछले लेक्चर में भी किया था। अगला सवाल, ए बीस दिनों में, बी उसी कार्य का कार्य को ए द्वारा लिए गए आधे समय में करता है, यानी कि कै दिनों में कर रहा है वो, दस दिनों में कर रहा है। एक साथ करते हुए कितने दिनों में कितना भाग समाप्त कर देंगे, एक दिन में पूछा है। अब यहाँ पर देखो सिंपल सी बात एक देखो, बीस हो रहा दस हो रहा, एलसीएम लिया हमने तो कितना आ गया बीस, बीस एकम बीस, दस दूनी बीस हो गए। अब एक दिन में वो जब काम करेंगे दोनों की इफिशियंसी तीन, इतना काम करेंगे टोटल हो गया बीस, आंसर आ गया तीन बटे बीस। अगर वो शेष पूछ लेता तो बीस से तीन घटा देते, सत्रह बटे बीस आ जाता। अब एक्सप्लेन करने की तो जरूरत है नहीं, ठीक है, क्योंकि 200 क्वेश्चन एक चैप्टर के करना बहुत बड़ी बात होती है, बहुत अच्छी प्रैक्टिस होगी, आपके नस नस में सवाल बस गए होंगे। <laughs> ठीक है, राम और श्याम एक कार्य को बारह और अठारह में कर सकते हैं, उन्होंने एक साथ काम किया और काम करने के लिए पंद्रह हजार रुपए प्राप्त हुए, उन्हें व्यक्तिगत रूप से कितना पैसा मिलेगा? भाई दोनों जब भी एक साथ काम कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या हो गया, पैसा एफिशिएंसी के हिसाब से बटेगा, यानी कि राम बारह हो गया और श्याम करेंगे तो अठारह हो गया, यानी कि छह दूनी बारह, छह तीन अठारह, एफिशिएंसी कितनी हो गई, तीन और दो हो गई, नहीं तो छत्तीस एलसीएम लेके कर लेना, तो तीन दो पाँच का मान हमें दिया गया था पंद्रह हजार, ठीक है। अब हमें निकालना तीन बराबर तो नौ हजार रुपये हो जाएगा, और अगर हमें दो बराबर निकालना होगा तो पाँच तीन पंद्रह, तीन दूनी छह हजार रुपये हो जाएगा, आंसर आ गया, ठीक है। अगला सवाल, ए और बी एक साथ दस दिनों में, सी अकेले चौदह दिनों में करता है, तो ए बी सी एक साथ करें तो उसी कार्य का तीन पांचवा भाग पूरा करने में कितना टाइम लगेगा? कुछ नहीं भाई, इसको यहाँ से हटा दो। अगर हम बोल दें पी काम कर रहा है इतने दिन में, सी काम कर रहा है इतने दिन में, दोनों मिलकर कितने दिनों में करेंगे, तो आप सिंपल सा कहेंगे दस गुणे में चौदह बटे में चौबीस इतने दिनों में करेंगे। ऊपर जो भी आता है वो क्या लेते थे हम, एलसीएम लेके लिखते थे। अब ये तो टोटल काम हो गया, इसका हमें तीन पांचवा हिस्सा करना था, खत्म हो गया। पांच दूनी दस हो गया और दो एकम दो, दो दूनी चार हो गया, तीन चौकू बारह हो गया, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, सात बटे में दो लिखा है, आंसर लगा दो। समझ गए ना भाई, ए बी को हमने कंबाइंड कर लिया। देखो अगर ऐसे लिखते सी चौदह, एलसीएम ले लिया हमने दस गुणे में चौदह, यही तो टोटल वर्क मानते हो, इसकी इफिशियंसी चौदह हो गई, इसकी इफिशियंसी दस हो गई, तो आप अगर दोनों से काम करवाते तो कैसे लिखते, चौदह प्लस में दस करते, और इसी जो टोटल काम आया इसका हमें तीन बटे में पांच करना था, वही हमने डायरेक्ट लिख लिया।
ठीक है, अगला सवाल। अब ये सवाल देखो बिल्कुल आसान है, बहुत बार करा चुके, ओरल सोचना है। दो गुना कुशल है, दो एक तीन, बारह तीन छत्तीस टोटल काम हो गया। अब किसको करना है? अनिल को अकेला करना है, तो आंसर क्या आ जाएगा? अठारह दूनी छत्तीस। अगला सवाल, अब इसमें एक्सप्लेन नहीं करना है, मैं बार बार बोल रहा हूँ। अब ये सवाल भी आसान है, देखो चौदह गुणे में नौ करोगे पुरुष, चौदह सोलह गुणे में सात करोगे आप क्या? महिलाएँ, यानी कि यहाँ पर कुछ कट रहा है। देखो अगर हम देखें तो सात दूनी चौदह हो जाएगा भाई, इस सात से ये काटेंगे सात दूनी चौदह हो गया, और इधर दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, दो से काट देंगे, यानी कि नौ पुरुष बराबर में आठ महिलाएँ आ गई। कर सभी लेंगे इस सवाल को, बस यही है टाइम कैसे सेव करना है। ये हो गई पुरुष की इफिशियंसी, ये हो गई महिला की इफिशियंसी। अब टोटल वर्क निकालोगे तो चौदह पुरुष, पुरुष की इफिशियंसी आठ, नौ दिन में काम कर रहे थे, ये टोटल वर्क आ गया, हमने पुरुष वाली कंडीशन से निकाल लिया। अब छह पुरुष, पुरुष की इफिशियंसी आठ, आठ महिलाएँ, महिलाओं की इफिशियंसी कितनी है? नौ है, इनको हमें काम करवाना। तो देखो आठ तो दोनों जगह कैंसिल आउट हो गया, ऊपर करेंगे चौदह नौ में एक सौ छब्बीस हो गया, नौ छः पंद्रह हो गया, तो पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस पॉइंट पंद्रह चौकू साठ, एट पॉइंट फोर आंसर। अगला सवाल, एक निश्चित संख्या में पुरुष किसी कार्य को 50 दिनों में पूरा कर सकते हैं, यदि पाँच पुरुष अधिक होते तो कार्य को पूरा होने में 10 दिन कम लगते। बहुत आसान हो गया भाई, एक्स पुरुष थे 50 दिनों में, पाँच पुरुष और होते तो 10 दिन कम लगते, यानी कि 50 लग रहे तो फिर 40 लगते। 50 40 का डिफरेंस कितना हो जाएगा भाई, इधर करोगे 40, इधर 50 एक्स हो गया, 10 एक्स आ गया, बराबर में 200 हो गया, यानी कि एक्स बराबर कितने रहे होंगे, 20 लोग रहे होंगे। अगला सवाल, अब ये सवाल देखो, ए इतने दिनों में इतना भाग, बी इतने दिनों में, ए बी दोनों मिलकर, भाई देखो कितना आसान, मैंने बताया था इससे भाग कर दो इधर गुणा कर दो, इससे भाग कर दो इधर गुणा कर दो। एक बार फिर से बता देते हैं भाई, एक बटे तीन लिखा इसका मतलब ये पूरा काम है, उसमें से एक भाग वो कर रहा है पांच दिन में, तो तीन भाग कितने में करेगा, पांच बटे एक गुणे में तीन, यानी कि पंद्रह दिन में। तो ए का कितना आ गया, पंद्रह दिन आ गया। बी का करेंगे दो पंजे दस, पचम पच्चीस आ गया, दोनों मिलकर करेंगे पंद्रह गुणे में पच्चीस और दोनों को जोड़ देंगे पच्चीस पंद्रह चालीस हो गया। तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच अट्ठे चालीस हो गया, पचहत्तर बटे में आठ हो गया, आठ नेम बहत्तर हो गया, तीन बटे में आठ आंसर। अगला सवाल, अब तो कुछ ज़्यादा स्पीड होगी ना, हाँ ऐसी स्पीड होनी भी चाहिए भाई, रिवीजन कर रहे हो, दो सौ सवाल प्लस कर चुके हैं, और क्या ही लोगे भाई इतने कम समय में। कमेंट करके तो आप बताते नहीं कैसा लग रहा है। तीनों को मिलकर करना है। अब भाई बताओ इसमें एलसीएम लेना है आपको और कुछ नहीं करना है। 120 एलसीएम लिया, गुणे में दो कर दिया, तीन तीस से एक सौ बीस में बाकी है चार, प्लस में तीन, प्लस में दो, चार तीन सात दो नौ हो गया, तो तीन चौकू बारह हो गया, तीन तिरका नौ हो गया, यानी कि अस्सी बटे में तीन। इस टाइप का सवाल कर चुके हैं शायद, ठीक है, तो इसमें कुछ बताने की जरूरत नहीं है। अगला सवाल, बयालीस घोड़े सत्ताईस दिनों में 270 किलोग्राम मक्का खाते हैं तो 21 घोड़े इतने किलोग्राम मक्का कितने दिनों में खाएँगे? भाई एमडीएच वाला फार्मूला, बयालीस घोड़े सत्ताईस दिनों में कितना काम कर रहे हैं? 270 किलोग्राम खाने का काम कर रहे हैं। 21 घोड़े पता नहीं कितने दिनों में काम कितना करेंगे, 300 किलोग्राम खाने का, बस। तो ये हो गया हमारे पास, ये ज़ीरो इधर चला गया और इधर इक्कीस दूनी बयालीस हो गया, तीस दूनी साठ, ये आंसर आ जाएगा। अगला सवाल कह रहा था पी अठारह दिनों में पी क्यू दोनों पंद्रह दिनों में करते हैं, उन्होंने एक साथ कार्य करना शुरू किया, दस दिनों के बाद क्यू ने छोड़ दिया, पी अकेले कार्य को पूरा करने में पी को शेष समय, शेष कार्य को पूरा करने में समय कितना लगे? भाई अठारह हो गया, पी प्लस का क्यू ये पंद्रह हो गया, यानी कि एलसीएम लिया नब्बे, अठारह पंजे नब्बे, पंद्रह छक्का नब्बे। अब कह रहा था दोनों ने दस दिनों तक काम किया, दोनों की एफिशिएंसी छः थी, दस दिन काम किया तो काम हो कितना गया साठ, काम बचा कितना तीस, अब पी को करना है अकेले अकेले, खत्म हो गया। अगला सवाल, पी क्यू अलग अलग काम को इतने में पूरा कर सकते हैं, आर की मदद से तीनों ने काम शुरू करते हुए यदि कुल मजदूरी बत्तीस सौ है तो आर को कितनी मजदूरी मिली? अब इस सवाल में कुछ है? कुछ भी नहीं है भाई। पी छः दिनों में, क्यू आठ दिनों में और पी प्लस का क्यू प्लस का आर कर रहा है तीन दिनों में, यानी कि एलसीएम ले लिया चौबीस, छः चौक चौबीस, आठ तिया चौबीस और इधर हो गया तीन अट्ठे चौबीस, यानी कि इसकी इफिशियंसी चार है, इसकी इफिशियंसी तीन है और इसकी इफिशियंसी चार तीन सात एक आठ हो गया। टोटल इफिशियंसी आठ थी, आठ बराबर में हमको बत्तीस सौ दे दिया था, हमें आर का एक बराबर निकालना था, यानी कि चार सौ आंसर। अगला सवाल कह रहा था ढाई सौ सैनिकों के लिए तीस दिन के लिए पर्याप्त खाना था, पचास सैनिक में पचास सैनिकों ने शिविर में भाग नहीं लिया, यानी कि ढाई सौ का तीस दिन का खाना था और जब पचास नहीं आए तो दो सौ का कितने दिन का होगा, खत्म हो गया, यानी कि दो जीरो चले गए इधर और पच्चीस तिया पचहत्तर बटे में दो कर देंगे। क्या बात है भाई, ठीक है भाई, इधर डी हो गया, इधर करेंगे तो साढ़े सैंतीस हो गया। वो कह रहा था कितने अधिक दिन खाना चला भाई, तीस और सैंतीस, इनका डिफरेंस कर दो, पहले तीस दिन चलता था तो साढ़े सात दिन अधिक चलेगा। अगला सवाल, बाकी अच्छा इसमें ऐसे भी कर सकते थे, पचास जो शिविर लोग नहीं आए उनका तीस दिन का खाना बच गया ना, यही जो बचे हुए दो सौ लोग वो कितने दिन तक और चलाएँगे, तो इस तरीके से भी कर सकते थे, पंद्रह बटे में दो कर देते तो साढ़े सात यहाँ से भी आ जाता। ठीक है, कह रहा था पी क्यू आर इतने ठेकेदार काम को जल्दी खत्म करने के, उनमें से दो को काम पर रखने का फैसला रखता है, तो उनमें से कौन सा विकल्प सबसे अच्छा रहेगा जिसकी सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी होगी। भाई यहाँ पर देख लो तो नब्बे रखने से कोई फ़ायदा है, यानी कि एक सौ अस्सी रख लो, तो ये बारह हो गया, ये नौ हो गई और इधर छः हो गया, इन दोनों को रखना पड़ेगा पी क्यू को, कहाँ चला गया। ठीक है, क्योंकि देखो बारह और नौ इक्कीस काम करें एक दिन में, ये नौ छः पंद्रह ही काम करेंगे, इन दोनों को ले लोगे तो बारह और छः अठारह काम करेंगे, तो सबसे ज़्यादा यही दोनों कर रहे हैं पी क्यू काम, तो जल्दी ख़त्म यही लोग कर पाएंगे।
कह रहा था जिसे 20 महिलाएं 16 दिनों में, 16 पुरुष 15 दिनों में, एक पुरुष एक महिला की क्षमता का अनुपात बताइए। बताओ 16 से 16 कैंसिल आउट हो गया, पाँच चौको बीस हो गया, पाँच तिया पंद्रह हो गया, यानी कि चार महिला बराबर तीन पुरुष आ गया। एफिशिएंसी कैसे लिखते थे, ये इसकी हो गई, ये इसकी हो गई। हमसे पूछा पुरुष की, पुरुष की एफिशिएंसी चार हो गई, महिला की तीन हो गई, आंसर आ गया। अगला सवाल कह रहा था पी क्यू आर मिलकर एक काम को पूरा करते हैं, पी और क्यू सत्तर परसेंट काम खत्म करते हैं, जबकि क्यू और आर पचास परसेंट काम खत्म करते हैं। वे अकेले अकेले काम करते हुए सबसे पहले कौन काम पूरा करेगा? देखो पी प्लस क्यू सत्तर परसेंट, क्यू प्लस का आर पचास परसेंट। अब एक चीज बताओ भाई, क्यू तो दोनों जगह कॉमन है, यानी कि यहाँ पर आर चेंज हुआ पी से तो वो पचासी परसेंट काम हो पा रहा है, इसका मतलब ज़्यादा कौन कर रहा होगा, पी कर रहा होगा। खत्म हो गया। अगला सवाल कह रहा था नौ पुरुष और बारह लड़के चार दिनों में, चार पुरुष सोलह लड़के छह दिनों में, कह रहा छह पुरुष चौबीस लड़के कितने दिनों में करेंगे। देखो यहाँ पर कुछ काटो ना काटो ऐसे ही कर लो। देखो नौ छक्के नौ चौक छत्तीस, इधर करेंगे छह चौक चौबीस, छत्तीस और चौबीस का डिफरेंस क्या आ जाएगा बारह पुरुष का। लड़कों की बात करोगे बारह चौक अड़तालीस, इधर करेंगे सोलह छक्का छियानवे, यानी कि छियानवे अड़तालीस का आधा होता है, यानी कि इधर अड़तालीस बॉय आ गए डायरेक्ट। ठीक है, तो P बराबर में बारह चौक अड़तालीस चार भी हो गया, यानी कि आप लिख लो यहाँ पर लिखना चाहो तो चार बटे में एक एफिशिएंसी। पहली कंडीशन में नौ पुरुष थे, पुरुष की एफिशिएंसी चार, बारह लड़के एफिशिएंसी एक, और इंटू में कर देंगे कै दिन में काम कर रहे हैं, चार दिन में। ये टोटल क्या आ गया, वर्क आ गया। अब करना किसको है भाई, छः पुरुष, पुरुष की एफिशिएंसी चार, चौबीस लड़के एफिशिएंसी एक हो गई, यानी कि यहाँ से ये चार से चार छः और चार छंग चौबीस, बारह आ गया, नौ चौक छत्तीस, यानी कि अड़तालीस बटे में बारह, यानी कि कै दिन में निपटा देंगे, चार दिन में। अगला सवाल कह रहा था पी और क्यू साठ और पचहत्तर दिनों में कर सकते हैं, साठ और पचहत्तर दिन में पी और क्यू। ठीक है, काम इस तरीके से चला भाई, पी क्यू ने यहाँ पर स्टार्ट किया, लेकिन कुछ दिनों बाद क्यू ने यहाँ पर काम क्या किया, क्यू ने तीस दिनों में कार्य पूरा किया, क्यू ने अकेले तीस दिनों में पूरा किया, अच्छा मतलब बचा हुआ कार्य तो क्यू अकेला करता रहा यहाँ पर। अब हमें एलसीएम लेना है, यहाँ पर तीन सौ ले लो, छः पंजे तीस हो गया, पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ होता है, यानी कि चार हो गया। तो क्यू ने यहाँ पर काम कितना किया, तीस गुणे में चार यानी कि एक सौ बीस काम किया। तो तीन सौ में से एक सौ बीस हटा दो, तीन सौ से सौ गया तो कितना बचा, दो सौ, दो सौ से बीस कम किया, एक सौ अस्सी काम इन दोनों ने मिलकर किया, यानी कि दोनों की इफिशियंसी नौ थी, तो नौ दूनी अठारह यानी कि बीस दिन दोनों ने काम किया। तो पी ने कितने दिन बाद काम छोड़ दिया था, बीस दिन के बाद। अगला सवाल, पी और क्यू प्रतिदिन आठ घंटे काम करके एक काम को पूरा करते हैं। पी अकेले प्रतिदिन आठ आठ घंटे काम करके बारह दिनों में पूरा करता है, जबकि क्यू अकेले बारह घंटे काम करके इस काम को दस दिनों में पूरा करता है। तो उन्होंने साथ मिलकर कितने दिन काम किया? पी क्यू प्रतिदिन आठ घंटे काम करके एक काम को पूरा करते हैं, ठीक है, पी अकेले आठ घंटे काम करके बारह दिनों में, और क्यू अकेले बारह घंटे काम करके दस दिनों में करता है। तो ये कैंसिल आउट हो गया, तो पी अपॉन में क्यू दो पंजे दस, दो चौकू आठ हो गया। ठीक है, अब एक दिन में ये नौ काम करते हैं, ठीक है, और नौ एफिशिएंसी यानी कि एक घंटे का काम नौ है तो आठ घंटे काम करेंगे तो ये बहत्तर काम कर लेंगे। टोटल वर्क कितना है, टोटल वर्क देखें तो पी पी की इफिशियंसी पाँच, आठ घंटे काम कर रहा था, बारह दिन कर रहा था, ये टोटल वर्क आ गया निकल कर। अब हमें करवाना किससे है, उन्होंने साथ मिलकर कितने दिनों में काम पूरा किया। देखो भाई ये बहत्तर यानी कि नौ इफिशियंसी से आठ घंटे काम करके इतने दिनों में ख़त्म किया। आठ से आठ कैंसिल आउट, बारह पंजे साठ हो गया, तीन दूनी छः हो गया, तीन त्रिका नौ, यानी कि छः से ही दो बट्टे में तीन, ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, एक ठेकेदार चौबीस दिनों में एक सौ एक सौ बीस पुरुषों के साथ मरम्मत कार्य करने का ठेका लेता है। चौंसठ दिनों के बाद उस काम का दो बटे तीन काम पूरा हो जाता है। वह कुछ लोगों को अतिरिक्त मानकर काम से निकाल देता है। यदि काम समय पर पूरा हो जाता तो कितने आदमी निकाले गए थे? भाई देखो चौंसठ दिन में 120 पुरुष थे, चौंसठ दिनों में अगर पूरा काम तीन मान ले, उसका दो बटे तीन भाग देखे तो दो काम पूरा कर लिया। समझ में आई बात? अब उसने कुछ पुरुष निकाल दिए, यानी कि 120 में से कुछ पुरुष चले गए। ठीक है, अब यहाँ पर हम चाहें तो ऐसा भी ठीक है, ऐसे ही रहने दो। अब वो चले गए और काम बचा कितना था भाई? तीन में से दो हो चुका, एक काम बचा होगा, इन्होंने डी दिनों में निपटाया है। अब ये डी का मान क्या था भाई? देखो चौसठ दिन का काम हो चुका था, टोटल 124 में होना था, तो जीरो बारह से छः गया छः, यानी कि साठ दिन का काम अभी और निकालना था। बस इसको कैलकुलेशन कर लो, आंसर साठ दूनी एक सौ बीस, ये दो से दो कैंसिल आउट हो गया, एक इधर आ जाएगा, 120 से साठ गया तो साठ बचा, छप्पन बचेगा एक्स का मान। तो कितने आदमी निकाले गए? छप्पन। ठीक है, अगला सवाल। अच्छा ये तो समझ गए ना, एमडीएच वाला फार्मूला लगा रहे और स्पेशल कुछ नहीं चल रहा। कह रहा था दो दिनों में एक साथ कार्य, एक साथ किसी कार्य को पूरा करने के बाद पी और क्यू को क्रमशः इतने और इतने मिले, क्यू अकेले काम कितने दिनों में पूरा करेगा। अब देखो हमने एक चीज देखी थी, पैसा किसके हिसाब से बढ़ता था? एफिशिएंसी के हिसाब से, यानी कि अगर इनका रेशियो बनाए तो चार तिया बारह, चार एकम चार, ये किसका हो गया? एफिशिएंसी का रेशियो हो गया। दो दिनों तक काम कर रहे हैं, यानी कि चार की एफिशिएंसी से दो दिन काम किया, काम आठ हो गया। अब क्यू को अकेले करना, एफिशिएंसी क्यू की ये है, तो आंसर आ गया आठ। अगला सवाल, पी निश्चित कार्य का अस्सी परसेंट बीस दिनों में, क्यू की मदद से इसे तीन और दिनों में खत्म कर सकता है। यदि क्यू अकेले काम करता है तो इसे पूरा करने में कितने दिन लगेंगे? देखो कह रहा था पी अस्सी परसेंट भाग बीस दिनों में और पी प्लस क्यू बचा हुआ बीस परसेंट भाग तीन दिनों में खत्म कर सकता है। तो इसका मतलब है ये पी पूरा काम कै दिनों में करेगा? हंड्रेड परसेंट, बीस चौको अस्सी यानी कि पच्चीस दिन में करेगा, और पी प्लस क्यू बीस पंजे सौ पाँच तीन पंद्रह दिनों में करेंगे। अगर इनका एलसीएम लेंगे तो पचहत्तर, पच्चीस तिया पचहत्तर, पंद्रह पना पचहत्तर, भाई एक चीज बताओ, अगर हम देखें हमने टोटल वर्क ये मान लिया, क्यू अकेले काम को कितने दिनों में करेगा, पी की इफिशियंसी तीन है तो इसकी दो हो गई, यानी कि पचहत्तर बटे में दो दिनों में कर देगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, साढ़े सैंतीस। अगला सवाल, पी और क्यू 850 में एक काम करने के लिए सहमत होते हैं। क्यू अकेले इसी काम को 40 दिनों में करता है, लेकिन पी क्यू से दोगुना तेज है। अब एक चीज देखो लो, यहाँ पर क्यू 40 दिन में कर रहा है और पी दोगुना तेज है तो वो उसे आधे दिन में कर देगा ना। कहने का मतलब है क्यू और पी की इफिशियंसी क्या हो गई, एक और दो हो गई। ये इफिशियंसी का रेशियो दो, टाइम का रेशियो दो और एक, दो बराबर में चालीस है तो एक बराबर में क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो इस तरीके से लिख सकते हैं। कर लेकिन वे आर की मदद से तीनों मिलकर आठ दिनों में कर देते हैं, यानी कि पी प्लस का क्यू प्लस का आर आठ दिन में कर दिए, तो इनका सबका एलसीएम लेंगे तो अस्सी आ जाएगा, यानी कि इसकी इफिशियंसी देखेंगे तो पूरे की दस हो गई। पी की इफिशियंसी कितनी हो जाएगी, बीस, अस्सी में बीस से भाग किया तो चार। क्यू की इफिशियंसी कितनी आ गई, चालीस से अस्सी में भाग किया तो, तो इसकी इफिशियंसी चार दो आठ, टोटल दस बनानी यानी कि दो हो गई, यानी कि यही दस बराबर में हमें दिया गया आठ सौ पचास। आर को कितना रुपया मिलेगा, दो, तो कैंसिल आउट, दो पंजे दस, दो अट्ठे सोलह, एक सत्रह, आंसर। लेकिन आ नहीं रहा है। अच्छा चार दो छः, चार दस होगा ना, कैलकुलेशन की भी क्या ही बताएं। चार पंजे बीस हो गया, चार अट्ठे बत्तीस और दो चौंतीस, तीन सौ चालीस। माफ कीजिएगा। अगला सवाल, ए और बी किसी कार को 25 में, बी इसी कार के इतने परसेंट भाग को, इतने परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटा तीन होता है, यानी कि एक से भाग कर देंगे तीन का गुणा, तो बी पूरा काम कै दिन में कर पा रहा है, पैंतालीस दिन में कर पा रहा, और ए प्लस बी कै दिन में कर पा रहा है, पच्चीस दिन में कर पा रहा। तो ए इस कार्य का चार बटे पंद्रह भाग कितने दिनों में पूरा करेगा। हम अगर यहाँ पर ये निकाल लें कि ए पूरा काम कितने दिनों में करेगा, तो पैंतालीस गुणे में पच्चीस बटे में क्या हो जाएगा, पैंतालीस माइनस का पच्चीस। ये पूरा काम करेगा ए इतने दिनों में, लेकिन ये पूरा एलसीएम लेते टोटल वर्क होता है, इसका चार बटे में पंद्रह करना था। नहीं समझ में आया, कोई बात नहीं। देखो अगर हम यहाँ पर एलसीएम ले ले पैंतालीस गुणे में पच्चीस, तो इसकी इफिशियंसी पच्चीस हो गई, इसकी इफिशियंसी पैंतालीस हो गई, यानी कि बी की इफिशियंसी अगर पच्चीस है तो ए की इफिशियंसी अगर निकालोगे तो पैंतालीस माइनस का पच्चीस करोगे, इससे हम अगर भाग कर दें टोटल वर्क में तो ये पता लग जाएगा ए पूरा काम कितने दिनों में करेगा। लेकिन हमें चार बटे पंद्रह करवाना था, तो यहाँ पर किया तो पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी कि पच्चीस तिया पचहत्तर गुणे में चार और बचा बीस, चार पंजे बीस हो गए, यानी कि पंद्रह दिनों में पूरा काम, पूरा नहीं मतलब चार बटे पंद्रह भाग निपटा देंगे। अगला सवाल कह रहा था एक्स एक बटे छह समय में वाई के आधे के बराबर काम करता है, यदि वे एक साथ मिलकर किसी काम को दस दिनों में पूरा कर सकते हैं तो वाई अकेले उसी काम को पूरा करने में कितना दिन लगेगा। तो देखो एक्स और वाई था, अगर हम टाइम की बात करें तो यहाँ पर देखना एक बटे छः समय में, यानी कि बाई अगर छः समय ले रहा है तो एक्स एक समय ले रहा है, लेकिन बाई के आधे के बराबर काम कर पा रहा है, यानी कि बाई अगर दो काम कर रहा है तो ये एक काम कर पा रहा है। ये क्या हो गया, काम हो गया। अब यहाँ पर एक चीज देखना भाई, अगर हम टाइम सेव कर लें दोनों जगह, यानी कि अगर हम यहाँ पर देखें कि टाइम नहीं करते हैं हम लोग, कर लेते क्या, काम की बात हो रही ना, हाँ ठीक है, किसी काम को यहाँ पर हो रहा, वही काम को यहाँ पर बोला जा रहा, उसी काम को काम बराबर कर लेते, तो यहाँ पर भी दो काम कर लें तो उसको टाइम भी तो दो लग जाएगा। अब बात समझ में आई, यानी कि हमारा ये तो हो गया क्या, कांस्टेंट हो गया, वर्क से कोई मतलब नहीं है। टाइम हमें दिया गया था कि टाइम का रेशियो अगर देखते दो और छः है, तो एक चीज बताओ एफिशिएंसी का रेशियो क्या हो जाता, छः और दो हो जाता। वे एक साथ मिलकर, यानी कि दोनों की एफिशिएंसी आठ है, आठ की एफिशिएंसी से दस दिनों में काम करते थे, तो करा बाई, बाई की एफिशिएंसी दो है, दो से भाग कर दो, दो चौकू आठ, यानी कि चालीस दिन में काम समाप्त हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, एक आदमी किसी काम को बारह दिनों में समाप्त करने में सक्षम है, लेकिन एक लड़का एक दिन में एक आदमी द्वारा किए गए काम के केवल एक तिहाई के बराबर ही काम करता है। यानी कि लड़का और आदमी की बात करें तो एक तिहाई के बराबर, यानी कि अगर ये तीन काम कर रहा है तो ये एक काम कर पा रहा है। टाइम हो गया कांस्टेंट, तो ये क्या हो गया, ये एफिशिएंसी हो गई हमारे पास। भाई जितने समय में ए तीन काम करता है उतने ही समय में बी एक काम करता है, तो ये हो गई हमारे पास एफिशिएंसी। आदमी बारह दिनों में काम कर सकता था, बारह गुणे में तीन, ये टोटल वर्क हो गया। फिर कह रहा है यदि आदमी एक दिन में पाँच सौ पच्चीस रुपये कमाता है तो लड़के को उस काम के लिए प्रतिदिन कितना मिलता है। अरे ये तो निकालना ही नहीं है। तो भैया एक चीज बताओ, पैसा हमेशा एफिशिएंसी के हिसाब से तीन बराबर में दिया गया पाँच सौ पच्चीस, तो एक बराबर तीन से भाग कर देते, तीन एकम तीन हो गया, दो बचा तीन सत्ते इक्कीस, तीन पंजे पंद्रह, आंसर। अगला सवाल, दो पाइप पी और क्यू भरते हैं, दोनों खोल दिए जाते हैं, लेकिन चार मिनट के बाद पी को बंद कर दिया जाता है। शुरुआत से कितने समय में टैंक भर जाएगा? तो देखो पंद्रह और बीस, एलसीएम लेंगे तो साठ, पंद्रह चौकू साठ, बीस तिया साठ, सात की इफिशियंसी से दोनों चालू हुए, चार मिनट के बाद बंद कर दिए गए, यानी कि अट्ठाईस काम हो गया किसमें से, साठ से। साठ से बीस गया चालीस, चालीस से आठ कम करेंगे तो बत्तीस काम बचा हुआ है। अब ये काम किया किसने होगा, पी बंद हो गया, क्यू ने किया होगा, यानी कि पी और क्यू, यानी कि ये हो गया, यानी कि यहाँ से करेंगे तीन एकम तीन हो गया, भाग तो जाएगा नहीं, दो बटे में तीन, गुणे में कर देंगे साठ, तीन दूनी छः, यानी कि दस मिनट और चालीस सेकंड ये यहाँ पर आ गया। शुरुआत से कितने समय में टैंक भरा, भाई ग्यारह मिनट यहाँ पर लगे, चार मिनट ये भी लग चुके थे, तो प्लस का चार कर देंगे, यानी कि पंद्रह मिनट चालीस सेकंड ये आंसर आ जाएगा। कहीं लिखा है, क्या बात है भाई। अच्छा यहाँ पर दस मिनट था ना, ये दस था ना, तो दस चार चौदह, चौदह चालीस आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, पी किसी कार्य का दो बटे छः भाग, दो से भाग कर दो, छः का गुणा कर दो, दो पंजे दस, छः पंजे तीस हो जाएगा, यानी कि पी पूरा काम कर रहा है तीस दिनों में।
करा पी और क्यू उसी भाग का एक बटे तीन भाग, तो दोनों मिलकर कितने दिनों में करेंगे, एक से भाग तीन से गुणा कर देंगे, यानी कि पंद्रह दिनों में टोटल काम कर लेंगे पी प्लस का क्यू, ये हो गया पंद्रह। कह रहा उनकी कार्य क्षमता का अनुपात तीस ले लिया एलसीएम, तो इसकी एक हो गई, इसकी टोटल दो हो गई, यानी कि दोनों की इफिशियंसी तो बराबर आ गई। तो क्या बात है भाई, यहाँ पर ऐसा तो नहीं दो बटे पाँच लिखा हो, दो बटे पाँच लिखा होगा तो यहाँ पर पच्चीस आ जाएगा, तो इससे करके देख लेते हैं, क्योंकि मुझे तो दो बटे छः लग रहा है, वो हो सकता है देख लेता है। तो P प्लस का Q हो गया यानी कि पंद्रह हो गया, तो एलसीएम डेढ़ सौ हो गया, पच्चीस छः का डेढ़ सौ और पंद्रह ये दस बार हो गया, यानी कि कम भी हो सकता था, कोई बात नहीं। तो P की छः हो गई, Q की इफिशियंसी चार हो जाएगी, क्योंकि टोटल दस बनानी थी, दो तिया छः, दो दूनी चार, तो ये हमारे पास दो बटे में पाँच था, कितना था, दो बटे में पाँच। अगला सवाल, एक आदमी एक महिला एक लड़का अकेले अकेले किसी काम को इतने में कर सकता है, यानी कि आदमी, आदमी को लिख लेते हैं ए, मैं और महिला और लड़का यानी कि ये लिख लो, यानी कि इनका एलसीएम लेंगे तो बारह आ गया, तो तीन चौकू बारह, चार तिया बारह, बारह कम बारह, ये क्या आगे निकल कर, ये एफिशिएंसी आगे निकल कर। अब कह रहा था कार को एक दिन के एक बटे चारवें हिस्से में पूर्ण करने के लिए तीन पुरुष चार महिलाओं की मदद करने के लिए कितने लड़कों को नियोजित किया जाना चाहिए। पहले तो टोटल वर्क देख लो भाई, अगर आदमी से हम बात करें तो तीन गुणे में चार, ये टोटल वर्क हो गया, किसी भी कंडीशन में निकालोगे यही आएगा, चाहे बारह गुणे एक कर दो भाई, बारह दिन में लड़का कर रहा था, एक एफिशिएंसी बारह आएगा। अब कह रहा था कि तीन पुरुष, पुरुष की एफिशिएंसी कितनी होगी चार, चार महिलाएँ, महिलाओं की एफिशिएंसी कितनी होगी तीन, कितने लड़के चाहिए, लड़कों की एफिशिएंसी तो एक है, लेकिन हमें एक्स लड़के चाहिए, और ये काम एक दिन का आया टोटल, लेकिन करना कितने दिन में, एक बटे में चार, तो चार चौकू सोलह, सोलह तिया अड़तालीस हो गया, और चार तिया बारह, चार तिया बारह इधर कर देंगे चौबीस, यानी कि हमें कितने लड़कों की जरूरत पड़ी, चौबीस लड़कों की जरूरत पड़ेगी एक बटे चार दिन में खत्म करने के लिए। अगला सवाल, ए किसी कार का पच्चीस परसेंट तीन दिनों में, बी उसी कार के आधे हिस्से को, आधे का मतलब एक बटे में दो, यदि दोनों एक साथ मिलकर करें कितने दिनों में करेंगे भाई, पच्चीस परसेंट तीन, हंड्रेड परसेंट, भाई पच्चीस का चार गुना सौ हो रहा तो बारह हो जाएगा इधर, यानी कि एक काम कर रहा है बारह दिन में। यहाँ क्या करेंगे, एक से भाग दो से गुणा, यानी कि बी करेगा छत्तीस दिन में, खत्म हो गया सवाल। दोनों मिलकर करना, छत्तीस गुणे में बारह, दोनों को जोड़ देंगे अड़तालीस हो गया, बारह चौक अड़तालीस, चार नेम छत्तीस। अगला सवाल, यदि एक साथ काम करते हुए एबीसी किसी कार्य को चार दिनों में पूर्ण कर सकते हैं, हालाँकि कार्य शुरू करने के बाद बी कार्य छोड़ देता है और ए और सी कार्य के बचे हुए छह दिनों में पूर्ण करता है, बी को अकेले कार्य करना होता तो उस कार्य को पूर्ण करने में कितने दिन लगेंगे। भाई देखो, बी ने कार्य छोड़ दिया है, चार दिनों में पूर्ण कर सकते थे, हालाँकि कार्य शुरू करने के बाद बी कार्य छोड़ देता है और ए और सी बचे हुए हिस्से को छः दिनों में करता है। यहाँ पर कुछ ना कुछ तो मिसिंग है, यहाँ पर होना चाहिए था कितने दिन बाद छोड़ देता है। भाई इफिशियंसी ऐसे नहीं निकलेगी, क्योंकि यहाँ पर ए और सी बचे हुए काम को कर रहा ना, तो भाई इन तीनों से जो बचा हुआ काम बचेगा उसके बाद ही तो हम निकाल पाएंगे, लेकिन वहाँ पता ही नहीं लग रहा कितने दिन का काम बचा हुआ है, तो कुछ इसमें मिसिंग है, ठीक है। इसको वेरीफाई कर लेना, देख लेना, इतना कोई टफ नहीं, आप लोग कर लेंगे। ए पंद्रह दिनों में, ए बी इतने दिनों में, बी को अकेले करने में कितना लगेगा, पंद्रह गुणे में हो गया साढ़े सात, और इन दोनों का डिफरेंस कर देंगे तो पंद्रह से पूरा घटा देंगे आठ, तो सात दशमलव में पाँच यहाँ पर भी आ जाएगा, यानी कि पंद्रह दिन में निपटा देंगे। अब इसमें कुछ एक्सप्लेन करने के लिए तो है नहीं, आप समझ गए होगे, क्योंकि आपको खुद से भी मेहनत कुछ करनी है, अगर पीछे से देखा होगा तो कर लिया होगा अच्छे से। बारह में ये पंद्रह में ए सी उसी कार्य को छत्तीस में, तीनों मिलकर खुद से करेंगे और स्टेप्स कटिंग करके करना और फिर कमेंट करके बताना कि कैसा लगा आपको, ठीक है। थोड़ी सी मेहनत करो, बहुत कर चुके इस टाइप के सवाल। ये कर रहे थे भी पाँच दिनों के लिए इस पर एक साथ काम करते हैं तो कितना कार्य शेष बचा। अब यहाँ पर देखो शेष बचे से नहीं मतलब, आप ये देख लो कितना कार्य हो पा रहा है पाँच दिनों में। तो अगर हम देखेंगे तो पैंतीस और यहाँ पर चौदह यानी कि सत्तर, पैंतीस दूनी सत्तर, चौदह पंजे सत्तर, तो दोनों की इफिशियंसी सात और पाँच दिनों में काम करेंगे पैंतीस हो गया। यानी कि अगर हम देखें टोटल सत्तर में से पैंतीस काम हो चुका है, यानी कि एक बटे दो काम हो चुका है। तो एक चीज़ बताओ, दो में से एक काम हो गया तो बचा कितना, एक बचा, यानी कि आधा काम हो चुका आधा बचा है, आंसर लगा दो। अगला सवाल कह रहा था एल एम से तीन गुना अधिक काम करता है, ठीक है, और साथ मिलकर भी एक काम को बारह दिनों में। अब इंग्लिश में देख लो, मोर तो कहीं नहीं लिखा, नहीं लिखा तो बात खत्म। तीन और एक चार हो गया, गुणे में बारह हो गया और बटे में तीन कर देंगे और तीन चौकू बारह, चार चौकू सोलह, आंसर। भाई या तो ऐसे कर लो, एल और एम ये तीन गुना हो गया, ये इफिशियंसी का रेशियो हो गया। कह रहा था सात मिलकर काम को बारह दिनों में, यानी कि इफिशियंसी दोनों की चार, गुणे में बारह कर देंगे। अब इसी कार्य को एल को करना था, तीन से भाग कर दिया, या तो इसको ओरल कर लो। बी सी से दोगुना कार्यकुशल है, ए बी सी से, ए बी से तीन गुना कार्यकुशल है, उन्हें इतने का रुपए का भुगतान मिलता है, ए का हिस्सा बताना। भाई देखो बी सी से दो गुना कार्यकुशल है, ए बी से तीन गुना कार्यकुशल है, तो ये छः हो गया, तो छः दो आठ एक नौ, नौ बराबर दिया गया था nine four eight four two, हमें निकालना था ए का हिस्सा, तो यहाँ पर नौ एकम नौ हो गया, जीरो नौ पन्ना पैंतालीस, तीन बच गया, नौ चौक छत्तीस ज़्यादा हो जाएगा, नौ तीन सत्ताईस हो गया, सत्ताईस सात बचा, नौ अट्ठे बहत्तर गुणे में छः, छः अट्ठे अड़तालीस, एक ही में लिखा था यूनिट डिजिट, ठीक है, छः तीन अठारह और चार बाईस हो गया, छः पंजे तीस और दो बत्तीस हो गया, छः कम छः आंसर। अगला सवाल कह रहा था बी सी से दो गुना कुशल है, ए बी से तीन गुना है, सेम सवाल है मुझे लग रहा है, ए का पूछा गया है।
सरल और मयूख एक साथ मिलकर किसी कार्य को 18 दिनों में समाप्त करते हैं, परंतु मयूख इसी कार्य को अकेले करता है और एक तिहाई कार्य पूरा करके काम छोड़ देता है। इसके बाद सरल कार्य को अकेले पूरा करता है। इस प्रकार दोनों मिलकर कार्य को 40 दिन में पूरा कर पाते हैं। यदि मयूख सरल से ज़्यादा तेजी से कार्य करता तो सरल अकेले कितने दिनों में पूरे कार्य को समाप्त कर देता। अब देखो इस सवाल को क्या करो, ऑप्शन से पकड़ो, बाकी बहुत लेंदी बन जाएगी चीज़ें, ठीक है। आप कुछ एफिशिएंसी मानोगे, वहाँ से करोगे, बेसिक से जाओगे तो ये लेंदी बन जाएगा। आप यहाँ पर बिल्कुल पकड़ो ऑप्शन को, जैसे सरल और मयूख, ये तो हमारे पास तीस अठारह दिया गया था। अब हम यहाँ से मान लो यहाँ पर दिया गया किसका, सरल अकेले काम, यानी कि सरल काम यहाँ पर अगर तीस मान के करें तो यहाँ पर नब्बे हो जाएगा, तीस तिया नब्बे हो गया, सॉरी अठारह पंजे नब्बे हो गया और तीस तिया नब्बे हो गया, यानी कि इसकी इफिशियंसी तीन है तो इसकी इफिशियंसी दो हो गई। अब वो ये कह रहा था एक तिहाई कार्य को, तो नब्बे का एक तिहाई करोगे तो कितना हो गया, तीस कार्य। अगर हम तीस कार्य, ये किसने किया, मयूख ने किया, यानी कि तीस कार्य करता तो पंद्रह दिन में कर देता। अब दूसरी कंडीशन में काम बचा कितना है, नब्बे का दो बटे तीन काम बचा है, या नब्बे से तीस डायरेक्ट घटा रहे थे तब भी साठ आ जाता। अब ये किसको करना है, ये सरल को करना था। भाई देखो बाद में कौन कर रहा है, सरल। इसमें बाकी किया तो तीन दूनी छः हो गया, यानी कि यहाँ से हमने जोड़ा तो ये कितना आया, पैंतीस आया, यानी कि ये सेटिस्फाइड नहीं हुआ तो हमें इसको यहाँ से हटाना पड़ेगा। यही तरीका बेस्ट रहेगा, क्योंकि बाकी आप अगर बेसिक से बनाने जा रहे हो तो वो बहुत लेंदी होता जा रहा है, उससे कोई फ़ायदा निकलने वाला नहीं। अब यहाँ पर सबसे आसान हमें क्या लग रहा है, बहत्तर लग रहा, तो हम यहाँ पर बहत्तर लिख लेते हैं, यानी कि ये एलसीएम बहत्तर हो गया, अठारह चौक बहत्तर, ये बहत्तर एकम बहत्तर, यानी कि इसकी एक इफिशियंसी इसकी तीन हो गई। अब यहाँ पर फिर से बहत्तर आया तो बहत्तर का एक तिहाई किया तो चौबीस हो गया, यानी कि और बहत्तर का दो तिहाई करेंगे तो चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस हो गया। इसको किसने किया था, मयूख ने किया था, यानी कि मयूख की एफिशिएंसी तीन हो गई। इसको करेंगे किससे, सॉरी यहाँ पर गलत कर दिया हमने, ये एक इफिशियंसी आई थी सरल की, ठीक है, तो यहाँ पर एक करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पर देखोगे यहाँ से भी नहीं बन रहा, ठीक है, तो इसको भी हटा दो। अब हमारे पास क्या बचा है, चौबीस बचा है, पैंतालीस। हम चाहते तो ऊपर से ही कर सकते थे, लेकिन हम इसीलिए नहीं किए कि बाई चांस मान लो डायरेक्ट आ गया तो यही कहेंगे कि ऑप्शन रखे थे इस तरीके से कर दिया। तो इसमें देखो आपको क्या करना है, जैसे ही ये सवाल पढ़ोगे पहले तो स्किप करना है, जब सेकंड गो में आ जाओगे तब इसको करना है, ठीक है। पैंतालीस ले लो, ये सरल का आ गया, नब्बे फिर से हो गया एलसीएम, तो यहाँ पर अठारह पंजे नब्बे, पैंतालीस दूनी नब्बे, यानी कि इसकी इफिशियंसी दो है तो इसकी इफिशियंसी तीन आ गई। अब यहाँ पर नब्बे का अगर हम देखेंगे तो एक बटे में तीन तो तीस हो गया, दूसरी जगह साठ काम बचा है। अब यहाँ पर इसको मयूख कर रहा था, पहली कंडीशन में एक तिहाई काम तो तीन इफिशियंसी, इसको कर रहा था ये, यानी कि दो तिया छः हो गया, ये दस हो गया, यानी कि टोटल चालीस आ गया। वही हमें निकालना था, चालीस दिन में दोनों कर रहे थे, सेटिस्फाइड हो गया तो आंसर लगा दो।
इस टाइप के भी दो तीन सवाल आपको और मिलेंगे। अगला सवाल, एक कंप्यूटर गेम में एक बिल्डर 10 घंटे में एक दीवार बना सकता है, जबकि एक विध्वंसक ऐसी दीवार को 14 घंटे में पूरी तरह से गिरा सकता है। देखो बनाने वाला था यानी कि वो 10 घंटे में, जो गिराने वाला था वो 14 घंटे में। बिल्डर और विध्वंसक दोनों को शुरू में समतल जमीन पर एक साथ काम करने के लिए लगाया गया था, लेकिन सात घंटे बाद विध्वंसक को बाहर निकाल दिया गया। दीवार बनाने में कुल कितना समय लगा? अब यहाँ पर देखोगे एलसीएम लोगे तो सत्तर, दस सत्ते सत्तर हो गया, चौदह पंजे सत्तर। अब ये सात और पाँच की इफिशियंसी से, यानी कि यहाँ पर दो काम हो रहा एक घंटे में। सात घंटे में भाई साहब कितना काम हो पाएगा? चौदह काम हो पाएगा, यानी कि सत्तर से चौदह चला गया तो छप्पन बचा। भाई चौदह पंजे सत्तर होता है, एक चौदह हटा दोगे तो चौदह चौको छप्पन बचा। अब भैया जो खराब कर रहा था वो तो चला गया, अब बचा कौन है? सही करने वाला, यानी कि सात अट्ठे छप्पन हो गया। तो आठ यहाँ पर लगे, सात यहाँ पर लगे, टोटल लगे पंद्रह घंटे। अगला सवाल, सूर्या रम्या के तुलना में तीन गुना तेजी काम करता है और किसी काम को पूरा करने में रम्या द्वारा लिए गए लिए जाने वाले दिनों की तुलना में चालीस दिन कम लेता है। यदि वे मिलकर काम करते हैं तो कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा? बहुत आसान है, सूर्या हो गया, रम्या हो गया, तीन गुना तेजी, ये एफिशिएंसी हो गया। अगर हम टाइम का रेशियो लिखें तो और एक और तीन हो गया। अगर हमें सवाल ये मिल जाता कि सूर्या एक दिन में काम करता है, रम्या तीन दिन में काम करता है, दोनों मिलकर कितने दिनों में करेंगे, तो आप कैसे करेंगे? एक गुणे में तीन बटे में चार, आंसर आ जाएगा। लेकिन वो चालीस दिन कम लेता है हमारे हिसाब से दिन में, यानी कि टाइम में कितना डिफरेंस, दो, तो दो बराबर में चालीस है और तीन बटे में चार बराबर पूछा गया, यानी कि बीस गुणे में तीन बटे चार कर दिया। भाई ये दो नीचे आया, दो से डिवाइड कर दिया, बीस हो गया, तो चार पंजे बीस, पाँच तीन पंद्रह, आंसर आ गया। अगला सवाल, ए और बी किसी काम को बारह में ए को कार्य पूरा होने के कुछ दिन पहले कार्य छोड़ना पड़ा और इसी कारण से कार्य को पूरा करने में सोलह दिन लग गए। यदि अकेला ए इस काम को 21 दिन में पूरा कर सकता है तो काम के खत्म होने से कितने दिन पहले ए छुट्टी पर चला गया? देखो ए और प्लस में बी बारह दिनों में और ए कर सकता है 21 दिनों में, यानी कि यहाँ पर देखेंगे तीन सत्ते इक्कीस हो गया, तीन चौकू बारह हो गया, तीन दोनों में कॉमन हो गया, सात चार में कुछ कॉमन नहीं, यानी कि इधर करेंगे तो ये सात हो गया, इधर करेंगे तो चार एफिशिएंसी, यानी कि अगर इसकी चार एफिशिएंसी है, इसकी तीन एफिशिएंसी है। अब वो कह क्या रहा है, काम हुआ भाई, टोटल कै दिन लगे, सोलह दिन लगे। अब ए को कार्य पूरा होने के कुछ दिन पहले कार्य छोड़ना पड़ा, यानी कि ए ने यहाँ छोड़ दिया, इसने बी ने किया होगा यहाँ पर कुछ दिन काम, और उससे पहले यहाँ पर ए प्लस बी करता रहा। अब एक चीज बताओ, पूरे दिन किसने काम किया? बी ने काम किया, सोलह दिन काम किया होगा क्योंकि सोलह में खत्म हो रहा, तो सोलह तिया अड़तालीस काम उसने किया, तो सात तिया इक्कीस, इक्कीस चौक चौरासी, अड़तालीस काम हो गया चौरासी में से, चौदह में से आठ गया तो छह बचा, सात से चार गया तीन, ये यहाँ पर हुआ होगा छत्तीस काम। ये किसने किया होगा? ए और बी ने मिलकर किया होगा। तो ए और बी मिलकर ये छत्तीस काम करेंगे, इधर लिख लेते हैं, तो छत्तीस बटे में दोनों की इफिशियंसी कितनी है, सॉरी ए को करना पड़ेगा ना अकेले, बी का तो हम निकाल ही चुके हाँ ठीक है बिल्कुल, तो हम यहाँ पर चार कर देंगे, यानी कि नौ दिन काम किया होगा भाई बी ने। देखो टोटल सोलह दिन काम हो रहा था, यहाँ पर हमने देख लिया ये सोलह दिन काम हो रहा है, तो बी ने पूरा सोलह दिन काम किया, हमने सोलह का उसकी इफिशियंसी से गुणा कर लिया, हमें मिल गया सोलह तीन अड़तालीस, ये टोटल बी काम कर रहा है, इसके अलावा वो एक रत्ती भर काम नहीं कर रहा। चौरासी में से अड़तालीस हो गया, छत्तीस काम बचा, तो ये ए ने किया होगा। अब ए की इफिशियंसी चार है, छत्तीस में भाग कर दिया उसने, नौ दिन में वो काम किया होगा। तो ए कितने दिन बाद छुट्टी पे चला गया, नौ दिन बाद। अगला सवाल करा ए भी बारह दिन में यदि ए अकेले काम करके आधा काम को पूरा करता है और फिर चला जाता है, बी अकेला काम करके शेष काम पूरा करता है और काम को पूरा करने में 25 दिन लगते हैं। बी ए की तुलना में अधिक कुशल हो तो बी द्वारा स्वयं काम करने में कितने दिन लगेंगे। देखो उस टाइप का सवाल आ गया अभी जैसा पहले बता रहे थे, बिल्कुल आसान। यहाँ पर ए प्लस बी बराबर में कितना हो गया, बारह हो गया। अब देखो हम एलसीएम भी ऐसा लेंगे जैसे यहाँ पर आधा काम लिखा है, एक बटे में दो, दो का मल्टीपल आ जाए और सभी में आ जाएगा। तो यहाँ पर बारह अब बाईस लेने का मतलब नहीं है क्योंकि वो थोड़ा टफ पड़ेगा। तो हम यहाँ पर पकड़ लेते हैं, ये किसका दिया गया था, बी का, यानी कि बी के लिए हमने बीस पकड़ा तो साठ हो गया, बारह पंजे साठ हो गया, बीस तिया साठ हो गया, यानी कि इसकी इफिशियंसी तीन है तो इसकी इफिशियंसी दो आ गई। अब आधा काम, टोटल काम साठ है, आधा तीस इधर हो गया, तीस इधर हो गया, यानी कि अगर हम देखेंगे तो पहली कंडीशन में ये दो हो गया, यानी कि यहाँ पर किया पंद्रह, फिर यहाँ पर कितना हो गया तीन, यानी कि इसको किया तो दस, दोनों को जोड़ेंगे तो पच्चीस आ गया, सेटिस्फाइड हो गया, आंसर लगा दो। अगला सवाल करें, अभी आगे एक आध और मिल जाएंगे इस टाइप के सवाल, ठीक है। कह रहा था तीस पुरुष प्रतिदिन आठ घंटे काम करके एक काम को सोलह दिनों में पूरा कर सकते हैं। प्रतिदिन बारह घंटे काम करके दस दिनों में एक और काम पूरा करने के लिए कितने आदमियों की जरूरत होगी जो पहले काम का दोगुना है। उपरोक्त समस्या को हल करने के लिए शामिल कदम निम्नलिखित है और ये हमें बताना सीक्वेंस में पहले हमें क्या क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले तो वही फार्मूला एम वन डी वन और टी वन अपॉन में डब्ल्यू वन, और फिर इसको लिखेंगे M two D two T two upon में डब्ल्यू टू। कह रहा था तीस पुरुष, पहली कंडीशन में तीस पुरुष आठ घंटे काम करके सोलह दिन में निपटा रहे थे। फिर कह रहा प्रतिदिन बारह घंटे काम करके दस दिनों में एक और काम को पूरा करने के लिए कितने आदमियों की जरूरत होगी जो पहले काम का दो गुना है। तो यहाँ पर एक काम हो रहा था, यहाँ पर दो काम हो गया, इसको बराबर कर दो। तो जब हम यहाँ पर निकालेंगे कुछ कैलकुलेशन काटा पीटा गया क्या? नहीं काटा पीटा गया। इसका मतलब पहले तो कंडीशन ये हो गई हमें फार्मूला लगाना पड़ेगा, तो सी से स्टार्ट होगा, लो आंसर तो ऐसे ही आ गया। अब इसके अलावा आपको दिख रहा होगा बी नंबर पे जो हमने इक्वेशन बनाई है वो आ गई, ठीक है। फिर इसी तरीके से आप सॉल्व कर लोगे, फिर ए आ जाएगा, गुणा भाग करोगे, इसके अलावा कुछ नहीं है, ठीक है। और ये जो एक्स एक्स लिखा ना, ये कुछ नहीं लिखा, ये वही लिखा है, क्योंकि अगर हम यहाँ पर यहाँ पर एक्स लिखते तो ये टू एक्स हो जाता ना, तो इस वजह से वो बिल्कुल बेसिक वाला है, बाकी कुछ नहीं था। सोलह पुरुष एक कार्य को आठ दिनों में प्रतिदिन बारह घंटे करके समाप्त करते हैं। इसी कार्य के तीन गुना अधिक एक अन्य कार्य को 24 दिनों में प्रतिदिन 8 घंटे करके समाप्त करने के लिए कितने पुरुषों की आवश्यकता होगी? ठीक है, जैसा पिछला सवाल था, जो फार्मूला हमने लगाया बिल्कुल सेम लगेगा, खुद से लिखेंगे आंसर। ए बी एक काम को 10 और 15 बी काम प्रारंभ करता है और 5 दिन बाद ए भी काम में जुड़ जाता है। यदि वे साठ रुपए कमाते हैं तो उनका व्यक्तिगत हिस्सा कितना? जो आसान है बिल्कुल, देखो ए दस बी पंद्रह, अब यहाँ पर तीस और दस तिया तीस, पंद्रह दूनी तीस। पाँच दिन के बाद ए आया, यानी कि काम ऐसे चला है, फिर पहले यहाँ बी करता रहा, फिर ए प्लस का बी आ गया। यानी कि अगर हम यहाँ पर देखें इसने काम किया दो की इफिशियंसी से पाँच दिन तो दस हो गया, तीस में से दस चला गया, काम बचा कितना बीस। अगर दोनों करते पाँच की इफिशियंसी से चार दिन में निपट जाता, यानी कि बी का अगर टोटल काम लिखें दस पहले कर चुका, यहाँ चार दिन और बी ने काम किया तो चार गुणे में दो किया। फिर ए का देखेंगे तो ए ने तो चार ही दिन काम किया, तो इसने कितना किया बारह किया, यानी कि इसने अठारह किया, क्योंकि ये अलग अलग काम कर रहे थे, इस वजह से हमें इनका काम निकालना पड़ेगा, काम के हिसाब से पैसा बटेगा। तो आठ दो दस यानी कि तीस हो गया, तो तीस बराबर में हमें साठ दिया गया था, तो व्यक्तिगत हिस्सा यानी कि अठारह बराबर निकालेंगे छत्तीस आ जाएगा, अगर बारह बराबर निकालोगे तो तीस दूनी साठ, बारह दूनी चौबीस आंसर आ जाएगा। अगला सवाल कह रहा था ए बी की तुलना में दो गुना तेजी से कार्य करता है, ए और सी एक साथ बी की तुलना में तीन गुना तेजी से कार्य करते हैं। यदि ए बी सी मिलकर एक कार्य को तीस दिनों में समाप्त कर सकते हैं तो उनमें से प्रत्येक को वह कार्य करने में कितने दिन लगेंगे। देखो ए बी दो गुना तेजी से करता है, कह रहा ए और सी एक साथ बी की तुलना में, ए और सी एक साथ बी की तुलना में तीन गुना तेजी से कार्य करते हैं। तो यहाँ पर एक चीज देखना, बी की इफिशियंसी दोनों जगह सेम है, बिल्कुल सेम है, तो हमें कुछ करना ही नहीं है। इसका मतलब अगर ए की इफिशियंसी दो है तो सी की इफिशियंसी एक होगी, क्योंकि जब भाई ये सेटिस्फाइड हो गया तो ये फिक्स हो गई, तो हमने यहाँ से निकाल लिया, यानी कि ए बी सी दो हो गया, बी की एक हो गई, सी की एक हो गई। तीनों तीस दिन में कर रहे थे, यानी कि तीनों की इफिशियंसी चार हो गई, चार गुणे में तीस, ये हमारे पास टोटल वर्क आ गया। तो उनमें से प्रत्येक को वह कार्य करने में कितना समय लगेगा? कोई सवाल बचा क्या? 120 में हम अगर दो से डिवाइड करेंगे तो 60 दिन लगेंगे, 120 में एक से डिवाइड किया तो 120 दिन लगेंगे, और दोनों में बराबर आ रहा था, ऑप्शन देख के भी जल्दी कर सकते थे। चार कर्मचारी छः घंटे प्रतिदिन 21 दिनों में दीवार पेंट कर सकते हैं, सात कर्मचारी चार घंटे प्रतिदिन काम करके उसी काम को कितने दिनों में कर सकते हैं? आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ, खत्म। सात चौक अट्ठाईस हो रहा, चार सत्ते अट्ठाईस, सात तिया इक्कीस, छः तिया अठारह, बस भाई एम डी एच वाला फार्मूला, काम कुछ दिया नहीं किया क्योंकि एक ही दीवार पेंट करनी थी तो वो तो कॉमन हो गया, तो चार गुणे में छः गुणे में इक्कीस बराबर में सात गुणे में चार गुणे में जो निकालना इंटू में डी कर दो, खत्म।
ए और बी काम को मिलकर 35 दिनों में पूरा कर सकते हैं। कह रहा था ए अकेले काम करता है और पाँच बटे सात को और को पूरा करता है और फिर चला जाता है। अच्छा ये भी देखो बिल्कुल सेम टाइप का सवाल है, उसी टाइप का। यहाँ पर पाँच बटे सात है, बस इतना चेंज किया। तो ए प्लस का बी ये पैंतीस हो गया। और यहाँ पर करेंगे ये हो गया हमारे पास बी, क्योंकि देखो यहाँ पर ए का दिया गया था तो ए ऑप्शन से पकड़ते हैं हम, ठीक है। यहाँ से देखो अब इस तरीके से पकड़ेंगे कि एलसीएम ले हमें सात भी मिल जाए, तो वो देखो पैंतीस आ रहा है तो पैंतीस तो हमें मिल ही जाना सभी में, ये तो आप समझ गए होंगे। तो सबसे पहले हम किसको पकड़ लें, पैंतालीस को पकड़ा। तो एलसीएम देखें सात पंजे पैंतीस हो गया, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच नौ पैंतालीस, यानी कि सात गुणे में नौ हो गया। यानी कि अगर हम इसका देखें तो हमारे पास टोटल काम तो ये हो गया पाँच गुणे में सात बटे सात गुणे में नौ, इसका एक बटे बार एक बार पाँच बटे सात और इधर दो बटे सात बचेगा, क्योंकि टोटल काम सात है, सात से पाँच हो गया, बचा कितना दो, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया पचम पच्चीस, नहीं में दो सौ पच्चीस काम इधर आ गया। इधर किया तो हमने सात से सात कैंसिल, पाँच दूनी दस, यानी कि नब्बे काम आ गया। अब यहाँ पर इफिशियंसी की बात आ रही है, यानी कि ये नौ हो गया, इधर करेंगे तो ये सात हो गया। इसकी इफिशियंसी अगर सात है तो इसकी इफिशियंसी दो हो जाएगी। अब एक चीज बताओ, बी की इफिशियंसी दो है, यानी कि यहाँ पर डिवाइड किया, इसकी सात है तो सात तिया इक्कीस करोगे, समझ गए ना, तो भाग तो पूरा जा नहीं रहा, इसलिए ये यहाँ से क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया। तो इनको तो यहाँ से हटा दो। अब जरूरी नहीं हर जगह आसानी मिल जाए, आपको टफ भी मिल सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, ये सवाल जैसे ही देखो आपको स्किप कर जाना है। अब आगे फिर पकड़ते हैं भाई, पैंतालीस के बाद अड़तालीस आ जाता है, उसको थोड़ा स्किप करते हैं, हम चालीस को पकड़ते हैं क्योंकि आसान पे पहले फोकस करते हैं। तो यहाँ पर पाँच अट्ठे चालीस, पाँच सत्ते पैंतीस, यानी कि आठ गुणे में ये सात हो गया, यानी कि इसकी इफिशियंसी आठ हो गई, इसकी सात हो गई, यानी कि यहाँ पर ए था, ए की इफिशियंसी सात है तो बी की इफिशियंसी कितनी हो गई यहाँ पर, सात और एक आठ हो गई। यानी कि अब यहाँ पर देखेंगे तो पाँच बटे सात, आठ पन्ना चालीस हो गया और सात चौक अट्ठाईस दो सौ अस्सी, तो पाँच बटे सात करेंगे, एक बार दो बटे में सात करेंगे, सात चौक अट्ठाईस चार दूनी आठ हो गया, और इधर करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस पाँच चौक को बीस हो गया। अब भाई इसको करना है काम ए, यानी कि ए पहली कंडीशन में था तो सात से तो भाग इसमें भी नहीं जाना, तो इसको भी हटा दें, बिल्कुल हटा देते हैं, ठीक है। ये दो चीज़ें हमारी कैंसिल हो चुकी। अब यही है भाई, आप वैसे बनाने जाओगे बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा रेशियो बाँध के। मैंने उसको बेसिक से बिल्कुल बना के देख लिया, वो भी लेंदी पड़ रहा, तो मैं इसीलिए वो बता नहीं रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आता है बयालीस, यानी कि एक काम लेंगे बयालीस, तो सात आ जाएगा, सात पंजे पैंतीस और सात छक्का बयालीस, यानी कि यहाँ पर देखेंगे छः एफिशिएंसी और ये हो गया पाँच, यानी कि एक ही अगर पाँच है तो बी की कितनी है, एक हो गई, यानी कि टोटल काम हमारे पास छः पंजे तीस, सात तीन के दो सौ दस आ गया। इसका पाँच बटे सात करेंगे, दो बटे में सात करेंगे तो सात तीन इक्कीस, तीन दूनी छः हो गया, सात तीन इक्कीस हो गया, पाँच तीन पंद्रह हो गया। अब इसको करना हमें ए वाले से, इसको करना हमें इससे, यानी कि पाँच तीन या पंद्रह प्लस का साठ, यानी कि आंसर क्या आ गया हमारे पास, नब्बे आ गया। अब ये चौथे ऑप्शन से मिला, ठीक है। तो ये थोड़ी सी मेहनत हो सकती थी, यहाँ पर देखो नब्बे यही सेटिस्फाइड करना था, लेकिन आप कर उससे जल्दी लेंगे जब आप बेसिक बनाने जाएंगे, उसको एक बार भूल भी सकते हैं, लेकिन इसको आप भूलेंगे नहीं। और फिर आप अगर वैल्यू ही मानते रहेंगे तब तो फिर हो गया। तो मैंने सारी चीज़ें ट्राई कर ली हैं और ये मुझे बेस्ट ऑप्शन लगा कि ऑप्शन से आप कर लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगला सवाल, ए और बी बारह दिनों में कार्य को पूरा कर सकते हैं, जबकि ए अकेले इसे पंद्रह दिनों में कर सकता है। एक साथ कार्य करना शुरू करते हैं, लेकिन ए कार्य के पूरा होने से दस दिन पहले छोड़ देता है। ए और बी का, का कह रहा था मिलकर कितने दिनों में करेंगे। बहुत आसान है, इतने स्पीड से कराने में थोड़ा सा एनर्जी जाती है ना। मुझे तो ये लगता है कभी कभी ये लगता होगा कि वीडियो कितनी तेज चल रहा है, कुछ समझ ही में नहीं आ रहा, चीज़ें निकलती चली जा रही। लेकिन अगर आप लोग समझ रहे होगे तो बहुत बढ़िया है, आपकी स्पीड बढ़ेगी, हंड्रेड परसेंट मैं बता रहा हूँ। इसकी इफिशियंसी चार है तो इसकी इफिशियंसी एक हो गई। अब भैया दस दिन पहले कौन चला जा रहा है? ए। क्यों चला जा रहा है? क्योंकि उसके लेवल का काम नहीं बचा। तो भैया तुम जाओ नहीं, हम तुमको और काम दे दे रहे। भाई एक ही इफिशियंसी चार थी, इतना काम हमने और बढ़ा दिया कि तुम करो साथ में, तो चालीस और साठ सौ काम हो गया। अब दोनों मिलकर करेंगे तो पाँच और चार एक पाँच दोनों की एफिशिएंसी थी, तो बीस दिन में निपटा देंगे। कह रहा था ए और बी ने एक साथ मिलकर कितने दिन काम किया। भाई ये तो हम ज़बरदस्ती का लगा दिए ना इसमें, ये तो दस दिन पहले चला गया था, तो ये माइनस कर दो दस, यानी कि दस दिन काम किया मिलकर। अगला सवाल, अब इस सवाल को देखो, ये अभी देखो कराया था थोड़ी देर पहले, कौन सा सवाल था ये, इसी टाइप का है। अब यहाँ पर देखो दोनों अठारह दिनों में कर रहे थे, तो यहाँ पर मुग्धा यानी कि एम यू लिख देते हैं और मयूर यानी कि एम बाई लिख देते हैं, ये अठारह दिनों में। और दिया किसका दिया गया, मुग्धा का, यानी कि एम यू का मान ऑप्शन में दिया गया। अब यहाँ पर देखो ऑप्शन में अगर देखें तो सबसे बहत्तर लग रहा है, पैंतालीस भी थोड़ा आसान लग रहा है क्योंकि नौ आ रहा है उसमें, तो पहले पैंतालीस को ही पकड़ लेते, तो नौ दूनी अठारह हो गया, नौ पन्ना पैंतालीस हो गया, यानी कि दस इधर कर लो, तो यहाँ पर अठारह पंजे नब्बे, पैंतालीस दूनी नब्बे, यानी कि इसकी इफिशियंसी दो है तो इसकी इफिशियंसी तीन आ गई। अब हमारे पास टोटल अगर काम देखें तो नब्बे है, नब्बे का दो बटे पाँच भाग हो गया, तो पाँच से दो काम अगर हो गया तो बचा कितना, तीन, तो तीन बटे पाँच ये हो गया, यानी कि अठारह पंजे नब्बे, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तीन चौवन हो गया। तो पहली कंडीशन में कौन था, मयूरी थी, यानी कि मयूरी की इफिशियंसी तीन है। दूसरी कंडीशन में फिर दूसरा रहा होगा, इसको करेंगे ये बारह आ गया, इसको करेंगे ये सत्ताईस आ गया, तो सात दो नौ दो एक तीन, देखो उनतालीस आ गया, यही सेटिस्फाइड करना था। अब ये देखो पहले ही ऑप्शन में मिल गया, तो दोनों है, प्रोज एंड कॉन्स हैं, हो सकता है चौथे ऑप्शन पे भी मिल सकता है, हो सकता है पहले ही दूसरे पे मिल जाए, ठीक है। अगला सवाल, प्रमोद 12 घंटे में दीवार पर लाल रंग कर सकता है, जबकि वर्जेन व्रजेन 16 घंटों में कर सकता है। यदि प्रमोद और व्रजेन तब शुरू करते हैं, प्रमोद 12 घंटों में दीवार पर लाल रंग कर सकता है, जबकि ब्रजेन 16 घंटे में पूरे दीवार पर सफ़ेदी कर सकता है। यदि प्रमोद और ब्रजेन तब शुरू करते हैं जब दीवार पर सिर्फ सीमेंट हो और तब वे बारी बारी से एक एक घंटे के लिए कार्य करते हैं। जब तक दीवार पूरी तरह से लाल रंग की नहीं हो जाती तो पूरी दीवार को लाल रंग करने में कितने घंटे लगेंगे? तो 12 और ये 16 घंटे में सफ़ेदी की बात कर रहा है। तो ये प्रमोद हो गया, ये ब्राजेन हो गया, ठीक है। और यहाँ पर 48, 12 चौक 48, 16 तिया 48, ये क्या हो गई, इफिशियंसी हो गई। अब वो एक एक घंटे के लिए कार्य हो रहा, दीवार पूरी तरह से लाल रंग की नहीं हो जाती तो पूरी दीवार को लाल रंग करने में कितने घंटे लगेंगे? तो सबसे पहले एक चीज़ बताओ भाई, शुरू कौन कर रहा है? प्रमोद और ब्रजेन तब शुरू करते हैं जब दीवार सिर्फ सीमेंट हो और तब तक बारी बारी से एक एक घंटे के लिए कार्य करते हैं। जब तक दीवार पूरी तरह से लाल रंग की नहीं हो जाती तो पूरी दीवार को लाल रंग करने में कितने समय लगेगा? तो पहले चार ले लो, फिर तीन ले लो। अब देखो इसमें ये लाल वाला कर रहा है, ये सफ़ेद करके आएगा, उसको ख़राब कर देगा। अब ऐसे सवालों को करने का सबसे बढ़िया एक तरीका होता है, जो भी 48 लिखा उसमें से जो काम कर रहा है, यानी कि जो चार लाल हमें करना है ये हटा दो, यानी कि आप चवालीस पे कैलकुलेशन कर लो। यहाँ पर एक काम हो रहा है, यानी कि हमें पूरी लाल दीवार करनी है, तो चार उसने लाल की, वो तीन सफ़ेद करके चला गया, यानी कि एक काम हो पाया कितने घंटे में, दो घंटे में हो पाया। अब ये चवालीस अगर यहाँ पर देखेंगे तो चवालीस चवालीस दूनी कितना हो गया, अट्ठासी घंटे हो गए। अट्ठासी घंटे में चवालीस काम हो पाया। और भाई बचा कितना काम है, चार काम बचा है जो हमने घटाया था, वो ये आएगा एक घंटे में निपटा देगा आके, यानी कि ये हम जोड़ देंगे, यानी कि आंसर क्या हो गया, सॉरी इधर नहीं जोड़ना है, इसमें जोड़ना है, यानी कि एट्टी नाइन हो जाएगा। समझ गए होगे मैं कहना क्या चाहता हूँ। कभी भी इस टाइप का सवाल आए, भाई बंदर वाला भी सवाल आता है कि वो कुछ मीटर चढ़ता है उतर उतरता है, तो बस इनकी भाई इफिशियंसी निकाल लो, जो पहले चढ़ रहा हो ना उसको जितना भी टोटल मीटर चढ़ना हो उसमें से घटा दो, फिर इस तरीके से नॉर्मल कैलकुलेशन कर लो। फिर जो बाद में बचता है ना, जो भी कैलकुलेशन करने पे आए, जैसे यहाँ पर अठासी आया तो भैया ये हमने घटाया था, ये फिर इसका नंबर आ गया था, वो हमने फिर से टाइम जोड़ दिया, तो वो एक घंटे में कर देता आके बची हुई लाल। अब ऐसा मत करना वो तीन वाले को फिर बुला लो, ऐसे तो काम ही ज़िंदगी में ख़त्म नहीं हो पाएगा। एक बार लाल हो गई दीवार ख़त्म, बीच में थे तब तक तो उन्हें आने दिया जा रहा था। तो ये टोटल हमारे 257 सवाल थे Time and Work के, ख़त्म कर लिए हैं। और आप लोग अच्छे से रिवीजन करते रहिएगा। मैं तो वीडियो फिनिश करता चला जा रहा हूँ, लेकिन आपके ऊपर भी डिपेंड करता है आप रिवीजन किस तरीके से कर रहे हैं। बाकी कोई सजेशन हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो कंप्लीट करते हो तो डन तो आपको लिखना ही होता है, बाकी कोई सजेशन हो तो ज़रूर से लिखा करो, ठीक है। अच्छा लगता है पढ़ के मैसेज, बाकी तो सब सही है। चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।